एक्टर Emraan Hashmi को कौन नहीं जानता। bollywood में उन्होंने अपनी एक अलग जगह बनाई है। आज उनकी इमेज रोमांटिक हीरो के अलावा सीरियस और विलन वाले रोल करने के लिए भी बन चुकी है। इमरान इन दिनों अपनी ओटीटी रिलीज शो टाइम को लेकर चर्चा में है। ये ग्लैमर वर्ल्ड की अंदरूनी कहानी को दिखाती वेब सीरीज होगी। इमरान ने इस शो का प्रमोशन शुरू कर दिया है। इस सिलसिले में उन्होंने bollywood में nepotism पर Kangana Ranaut के दावों पर अपनी बात रखी। इमरान ने कंगना के साथ गैंगस्टर में काम किया था। ये film बॉक्स ऑफिस पर सक्सेसफुल रही। यहीं से कंगना सफलता की सीढ़ियां चढ़ती चली गई। एक्ट्रेस ने एक आउटसाइडर होकर film इंडस्ट्री में अपनी जगह बनाई। हालांकि पिछले कुछ सालों में कंगना ने इंडस्ट्री में nepotism को लेकर काफी कुछ कहा। उन्होंने bollywood एक्टर्स के ड्रग्स लेने सहित कई राज खोले। अब उनके दावों पर Emraan Hashmi ने जवाब दिया है। इमरान ने कहा कि एक आर्टिस्ट और रियल में भी कंगना बहुत अच्छी है। हो सकता है कि उनका इंडस्ट्री में एक्सपीरियंस खराब रहा हो, लेकिन यहाँ सभी एक जैसे नहीं है। उन्होंने कहा कि कंगना के साथ मेरा अनुभव ऐसा था कि उस समय मैंने एक हिट film दी थी, लेकिन फिर भी मैंने गैंगस्टर में विलन का रोल किया और उन्हें सेंटर स्टेज दिया। ये लगभग वुमेन सेंट्रिक film थी, इसलिए मुझे नहीं पता कि ऐसी धारणा कब बनी और लोगों ने ऐसा कहना शुरू कर दिया कि सभी नशे के आदी हैं या इंडस्ट्री केवल nepotism पर काम करती है। बता दें कि इमरान की शो टाइम इस 8 मार्च को डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर रिलीज हो रही है। इसके अलावा उनके अमेजॉन प्राइम पर रिलीज होने वाली film ए वतन मेरे वतन में भी होने की चर्चा है।